Hello members, welcome back to own channel StockMarket Funda में। अब देखो यहाँ पे फ्राइडे BLOODBATH होता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। जो अनुमान किया था कि फ्राइडे मार्केट फॉल कर सकता है, एक प्रॉपर BLOODBATH कर सकता है, ठीक है, वही होता हुआ दिखाई दिया। निफ्टी 114 पॉइंट्स फॉल किया और बैंक निफ्टी 342 पॉइंट्स। हालाँकि आपको मिड कैप देखना चाहिए, मिड कैप भले आधा परसेंट गिरा है लेकिन ज्यादातर मिड कैप्स में फॉल आया है। ओके, तो देखो मैंने आपको यस्टरडे ही बता दिया था कि मार्केट में फ्राइडे फॉल आ सकता है, क्या BLOODBATH आ सकता है। हालाँकि अभी भी ये जितना भी फॉल है मेरे अनुमान से कम है, क्योंकि मुझे लग रहा था कि यहाँ पे निफ्टी कम से कम 19,300 को टेस्ट करेगा एक बार, भले रिकवरी कर ले लेकिन टेस्ट जरूर कर सकता था, मुझे ऐसा लग रहा था। ओके, और देखो मैंने आपको ये अनुमान बता भी दिया था कि क्यों आ सकता है। डाउ जोन्स ऊपर था तो भी मुझे क्लियर था कि मार्केट पे फॉल आ सकता है, और मैंने ये पूरी डिटेल एनालिसिस पार्ट वन में बताई है। अगर देखो ऑन सीरियस नोट आपने नहीं देखा है, जाके देख लेना, ठीक है। फटाफट मुद्दे पे आ जाते हैं। अब होगा क्या, ध्यान से सुनना रिटेल निवेशक, ये आपके बहुत काम आने वाला है। अगर आप ट्रेडर्स है या इन्वेस्टर भी है तो ये वीडियो आपके काम आने वाला है। लंबा नहीं खींचूँगा, पॉइंट टू पॉइंट, लेकिन सुनिएगा जरूर। Okay, point number one, sir क्या रैली खत्म हो चुकी है, क्या बुल रन खत्म हो चुका है? देखो वापस बोलना चाहूँगा एक चीज कि फॉर मी नेक्स्ट ये जो इलेक्शन आने वाला है उससे पहले ये रन खत्म हो चुका है, ठीक है। भले आपको कोई बोले कि निफ्टी वापस बीस हजार को जाएगा, चांसेस कम है। अगर जाना होता, सुनो ध्यान से भी, अगर जाना होता तो फॉलिंग पैटर्न नहीं बनाता बैंक निफ्टी। देखो यहाँ पे इसको बोलते हैं फॉलिंग पैटर्न। देखो ये अप ट्रेंड था, ठीक है, जैसे कि देखो सी ये up trend fall, up trend fall, ठीक है, और यहाँ पे जो फॉल हुआ वो साइडवेज ज्यादातर चला गया। अब ये जो ट्रेंड स्टार्ट हुआ है वो फॉलिंग ट्रेंड आपको स्टार्ट दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं, फॉलिंग ट्रेंड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फॉलिंग ट्रेंड स्टार्ट दिखाई दिया, lower low, lower high, lower low trend दिखाई दिया है। ये बता रहा है कि भाई मैं अभी डाउन ट्रेंड आना मैंने स्टार्ट कर दिया है, स्पेशली बैंक निफ्टी। आई बात समझ में? अब पॉइंट नंबर टू, सर तो फिर क्या ये दिसंबर से पहले बीस हजार को टेस्ट नहीं करेगा निफ्टी? चांसेस मुझे कम दिखाई दे रहा है। अगर कुछ सडनली नया आ जाता है जो मार्केट को नहीं पता है तो मे भी जा सकता है, बाकी चांसेस खत्म। Okay, point number three, sir FI ने सेलिंग स्टार्ट कर दी है तो क्या हाँ, सी ये देख रहे हैं तीन हजार करोड़ की सेलिंग। कल भी मार्केट फॉल किया था, हालाँकि एफआई की खरीदारी है, लेकिन आज देखोगे एफआई की बिकवाली है, और ये एक्सपेक्टेड था, ठीक है, और एक एक्सपेक्टेड था क्योंकि मुझे क्लियर चार्ट में फॉलिंग पैटर्न दिखाई दे चुका था।
अब ध्यान से सुनना, अब ये रिटेल निवेशक के काम का है। सर क्या मिड कैप्स में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है? मैं बोलूँगा यस। अब ये जो मार्केट है ना, निफ्टी को जो प्रॉफिट बुकिंग करनी थी वो कर ली, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा निफ्टी 19,100 को आएगा, 19,100 के आसपास, और यहाँ पे काफी टाइम स्पेंड करने वाला है, ठीक है। लेकिन, लेकिन अब आपके गिरने स्टार्ट हो सकते हैं मिड कैप्स, और उसका रीजन क्या है? देखो उसका रीजन क्या है। सी, ये है निफ्टी, माफ कीजिएगा, मिड कैप्स का डेली चार्ट। मिड कैप्स यानी कि कौन कौन से स्टॉक आ जाते हैं? सबसे ज्यादा एनबीएफसी, आईटी स्टॉक्स जो मिड कैप्स में आते हैं, कोफोर्ज, परसिस्टेंस, फिर एल एन टी फाइनेंस, या बहुत सारे जो मिड कैप हंड्रेड्स में आते हैं, निफ्टी मिड कैप हंड्रेड, आप मनी कंट्रोल में देख लेना, ठीक है, तो वो ज्यादातर स्टॉक्स आ जाते हैं। अगर आप ध्यान से फोकस करोगे तो इसके डेली चार्ट में एटीआरएसए कंटिन्यूसली मेंटेन है, ठीक है, और ये रियली वर्टिकल है। आप ये समझो कि करीब करीब 29,000 से लेके 39,000 तक अप्रोक्सीमेटली मिड कैप्स ने रैली की है, जो बहुत बड़ी रैली कंसिडर आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें काफी स्टॉक्स लाइफ टाइम हाई मार चुके हैं। ओके, अगर आप फोकस करोगे निफ्टी को तो निफ्टी भी एक टाइम पे 80 आरएसआई था, लेकिन अब देखो 40 के आसपास टेस्ट होने वाला है। बैंक निफ्टी भी 80 आरएसआई पे था, सी 76 80, ये भी 40 के नीचे जा चुका है, ठीक है। तो आप सोचो कि अगर 46,000 का 44,000 फॉल कर सकता है 80 से 40 आरएसआई को टेस्ट करना है, तो सोचो मिड कैप्स में अगर 80 आरएसआई, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 66 है, अगर इसने 40 टेस्ट किया तो आपके मिड कैप्स कहाँ जाएँगे, ठीक है। कम से कम आपके मिड कैप्स में 15-15% की प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है मिनिमम पर स्टॉक, ठीक है। जो भी चाँद फाड़ के ऊपर चले गए हैं ना स्टॉक्स ज्यादातर, जैसे कि परसिस्टेंट हो गया, एल एन टी फाइनेंस हो गया, बेल हो गया, एनबीसीसी हो गया, जो भी आप मिड कैप्स में भागे हुए स्टॉक्स आप देख सकते हैं, ठीक है, वो सभी गिरने वाले हैं, ठीक है। आज नहीं तो 10 दिन, आप ये समझो मैक्सिमम ये मंथ के एंड में आपके मिड कैप्स में अच्छी खासी BLOODBATH होने वाली है। आई समझ में बात? देखो मैं, मैं आपको प्रॉपरली लॉजिकली बता रहा हूं, खुद सोचो क्या मैं जो बता रहा हूं वो गलत है। मैंने फॉलिंग पैटर्न भी आप लोगों को समझा दिया है। ओके, पॉइंट नंबर 4 आ जाता है। अब देखो सुनो ध्यान से, point number 4, sir reason क्या है फॉलिंग का, ठीक है। तो सबसे पहला जो रीजन है वो यहाँ पे जितनी भी मार्केट में इवेंट्स थी, यानी कि रिजल्ट बेस्ड इवेंट्स, ठीक है, रिजल्ट से पहले सभी मार्केट भाग चुके थे, ओवरसोल्ड थे, इसकी वजह से भागे थे, इवेंट्स थी इसकी वजह से भागे। अब ज्यादातर बैंकिंग स्टॉक के रिजल्ट आ चुके हैं, ज्यादातर निफ्टी कंपनीज के रिजल्ट आ चुके हैं, और अभी कोई ज्यादा इवेंट शॉर्ट टर्म में नहीं बची है।
ठीक है, तो ये सबसे पहला पॉइंट कि भाई मेजर इवेंट्स हो चुकी है और अभी मानसून सीजन है तो थोड़े बहुत हल्के रिजल्ट आ सकते हैं। ये हो गया पॉइंट नंबर वन, ठीक है, कि क्यों फॉल कर सकते हैं। पॉइंट नंबर टू आता है आरबीआई की पॉलिसी। अब देखो रेट हाइक्स तो नहीं हुए थे, ध्यान से सुनना, अभी फॉल क्यों कर सकते हैं उसका रीजन बताऊंगा। रेट हाइक्स तो नहीं होंगे, ठीक है, हालांकि भले यूएस मार्केट कर रहा है, रेट हाइक्स तो नहीं होंगे, लेकिन इंडिया में इन्फ्लेशन जो कम हुआ था वो अभी सब्जियों की वजह से, यानी कि फूड इन्फ्लेशन, इसकी वजह से इन्फ्लेशन का डेटा थोड़ा बहुत ऊपर आता हुआ दिखाई दिया है। पहले आरबीआई ने अनुमान लगाया था कि 5.1% का इन्फ्लेशन आ सकता है, ठीक है, जो अभी प्रोजेक्ट बढ़ चुका है एफ वाई ट्वेंटी फोर तक 5.4%। इवन मारा, इवन माना जा रहा है कि अभी टोमेटो के बाद आ, बोलते हैं बहुत सारी सब्जियों के दाम बढ़ने वाले हैं, ठीक है, I am sure आप, आप भी जानते होंगे, जो जानते हैं वो मानते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी सब्जियों के दाम बढ़ने वाले, इसकी वजह से भी थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन ऊपर आ सकता है। तो ये हो गया कि इन्फ्लेशन डेटा थोड़ा बहुत अभी ऊपर आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है। अगला पॉइंट आ जाता है, तीसरा पॉइंट जिसकी वजह से मार्केट फॉल करेगा वो है आरबीआई। अब आरबीआई ने किया क्या है, आप सभी जानते हैं कि 2000 की नोट वापस आ चुके हैं, तो बैंक्स में लिक्विडिटी बढ़ चुकी है, ठीक है। अब आरबीआई क्या करने वाला है, वो लिक्विडिटी रिमूव करने वाला है, बैंक से लिक्विडिटी खींच के अपने पास करने वाला है, ठीक है। अब मार्केट में बैंक्स में जितने नोट होंगे, जितनी लिक्विडिटी होगी, उतना उनको ज्यादा फायदा मिलेगा, ठीक है। अब वो ज्यादातर लिक्विडिटी स्टक करने वाला है, खाने वाला है। इसकी वजह से आप देखोगे यस्टरडे बैंक निफ्टी थोड़ा ही फॉल किया था, लेकिन आज ज्यादा फॉल किया, ठीक है। तो ये जो बैंक से लिक्विडिटी निकालने की बातचीत है, ये जो इन्फ्लेशन बढ़ता हुआ दिखाई दिया है और एफआई की सेलिंग आप यहां पे देख सकते हैं, आरएसआई 80 होना डेली चार्ट के अंदर, आप वीकली चार्ट भी देख सकते हैं, देखो यहां पे सी वीकली चार्ट में भी आरएसआई 80 है मिड कैप्स के अंदर, ठीक है। और ज्यादातर इवेंट्स हो चुकी है, जो पॉजिटिव इवेंट्स होने वाली थी कि रिजल्ट में शायद कोई धूम आने वाले, कोई धूम मचने वाले रिजल्ट वगैरह वगैरह, वो इवेंट्स हो चुकी है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि मार्केट क्यों ना फॉल हो, ठीक है, क्यों फॉल ना हो, ओके। तो हाई चांसेस है मिड कैप्स में अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अब क्वेश्चन आता है कि सर मिड कैप्स मान लो फॉल करे, कहां तक जा सकते हैं? ध्यान से सुना, अभी रिटेल निवेशक के काम आ सकते हैं। मिड कैप्स कहां जाए और मुझे खरीदारी करनी चाहिए या कहां पे मुझे एवरेज करना चाहिए। अब देखो यहां पे सी, देखो एक बात पहले ये गांठ बांध देना, जो डर रहे हैं कि भाई मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, जो स्टॉक्स चले नहीं है उसमें ज्यादा कुछ नहीं होगा, उसमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम 3-4% का फॉल आएगा। लेकिन जो चल चुके हैं वो तो 15% या 25% भी जा सकते हैं, क्रैश कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप पूछे कि सर कहां तक मैक्सिमम फॉल कर सकता है, तो कम से कम 36,100 तक मिड कैप आ सकते हैं। कितना? 36,100 तक मिड कैप आ सकते हैं, ओके, यहाँ से अगर आप देखने जाए तो कहीं भाई काफी बड़ा फॉल है, हजार पॉइंट से भी ज्यादा बड़ा फॉल है। ठीक है, तो अगर इतना बड़ा फॉल हुआ तो आप भाई भगवान ही मालिक है मिड कैप्स के अंदर प्लेयर्स के लिए। ओके, आखिरी बताना चाहूँगा, देखो निफ्टी कहाँ तक फॉल किया है। निफ्टी की अगर रिसेंट रैली पकड़ी जाए, सी फ्रॉम द बॉटम, तो देखो अगर ये टॉप से कंसीडर करने जाए 19,999, तो इसका सपोर्ट आता है 19,238, 19,230 पॉइंट का रिजेक्शन, माफ कीजिएगा point two, point two three का रिजेक्शन, और ये पॉइंट टू थ्री यहाँ पे आता है मिड कैप्स के अंदर, यानी कि मिड कैप्स में तो इससे ज्यादा ब्लड बात आने वाला है। जितना निफ्टी आपको पैनिक करवा रहा है उससे ज्यादा तो आपको मिड कैप्स करवाएगा। ओके, और जितना मैं श्योर था कल के भाई मिड मार्केट में ब्लड बात आने वाला है, उतना ही मैं श्योर हूं कि मिड कैप्स में फॉल आने वाला है। अब चाहे कल आए, मंडे आए, चाहे वीक आए, या एक या डेढ़ महीने में आए, चांसेस पूरे हैं। ठीक है, आएगा तो शायद एक डेढ़ महीने के बाद, माफ कीजिएगा एक डेढ़ वीक के बाद आएगा, लेकिन आएगा जरूर फॉल। तो थोड़ा केयरफुल रहेगा, प्रॉफिट है प्रॉफिट बुक करते रहेगा कम से कम 50%। देखो मैं नहीं बोल रहा कि आपको अच्छे से अच्छे स्टॉक में, अ, 100% बुक कर देना चाहिए, नहीं नहीं, आप क्या करो, मैं एक सजेशन देता हूं, करना नहीं करना पे डिपेंड करता है। आप क्या करो कि मान लो आपने, अ, कोई भी एक स्टॉक लिया है, जस्ट समझो कल्याण ज्वेलर्स लिया है, अभी 200 के ऊपर है, मे बी मंडे को थोड़ा और ऊपर जाए, ठीक है, लेकिन अगर आपकी बाइंग नीचे है, आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखने रख सकते, कोई इश्यूज नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास मान लो 1 लाख के शेयर्स है, आप 50,000 के बुक कर दो या 40,000 के बुक कर दो। मान लो 200 का स्टॉक अगर 180, 170 आता है, 170 आता है, वहां पे वापस ऐड कर लो, ठीक है। आपको अगर लॉन्ग टर्म ही रखना है तो कम से कम जो डिफरेंस मिलता है फॉल के मार्केट का, मार्केट के फॉल का जो डिफरेंस मिलता है, बस वो बेनिफिट उठाओ आप लोग, ठीक है। तो ये देखो एक सजेशन है, बाकी मैंने आपको समझाना था जो समझा दिया है, ठीक है, कि मार्केट में क्या हो सकता है। होप मैं बस आज का वीडियो पसंद होगा, समझ में होगा, लॉजिक समझ में होगा कि ये क्यों फॉल कर सकता है। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है कमेंट कीजिएगा, और जितने भी कमेंट्स आ रहे हैं अपोलो पाइप की या दूसरे स्टॉक्स के, वो मैं नेक्स्ट, अ, जो हमारा पार्ट 2 आता है डेली यहाँ पे, वहां पे कर-, कवर करने की मैं कोशिश जरूर करूंगा, ठीक है। या फिर एक संडे स्पेशल वीडियो लाऊंगा जहां पे आपकी ज्यादातर क्वेरी शॉर्ट आउट की जाए। डन। एंड अगर टेलीग्राम में फ्री बीटीएसटी कॉल के लिए आप डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे मैं बीटीएसटी देता रहता हूँ। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।